अगर हम बात करें कि सारे प्लैनेट्स सन के अराउंड क्यों रिवॉल्व करते हैं, ये सैटेलाइट्स प्लैनेट के अराउंड क्यों रिवॉल्व करते हैं, आखिर क्यों ये एक दूसरे से कोलाइड नहीं कर जाते, आखिर ये स्ट्रेट लाइन मोशन पर क्यों नहीं मूविंग करते, क्या हो अगर सन को हटा दिया जाए। तो इन सभी को जानने के लिए आज के इस वीडियो में आप हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि आज का ये वीडियो मैं लेकर आया हूँ ग्रेविटेशनल के। तो मैं Sahil Sir स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल StudentsPartner में। आज के इस वीडियो में हम शुरुआत करते हैं gravitational force and universal law of gravitational की। बात कर रहे हैं सन 1686 ईस्वी की। 1686 ईस्वी की हम बात कर रहे हैं। समय है काफ़ी पुराना। ऐसा कहा जाता है कि एक दिन की बात है, न्यूटन जी अपने गार्डन में बैठे-बैठे कुछ सोच रहे थे। अचानक उसी दौरान एक एप्पल गिरता है और ये एप्पल का गिरना न्यूटन के सोच में सोच पैदा करता है। न्यूटन ने उस एप्पल को लिया और फिर उसे ऊपर की ओर फेंका। न्यूटन ने देखा कि अरे ये फिर डाउन हो गया। न्यूटन अब इस सोच में लग गए कि आखिर रीजन क्या है, इनके पीछे का रीजन क्या है। तो आज उसी का नतीजा हमारे बीच है जिसे हम कहते हैं ग्रेविटेशनल। 1686 ईस्वी में न्यूटन ने एक सिद्धांत प्रतिपादित कर दिया जिसका नाम पड़ा universal law of gravitational. आखिर क्या होता है universal law of gravitational, उससे पहले जानते हैं ग्रेविटेशनल क्या। ग्रेविटेशनल, आप जितने भी प्लैनेट्स को देखते हैं वो सभी सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं। जितने भी स्टार्स हैं यूनिवर्स में बने पड़े हैं, जितने भी सैटेलाइट्स हैं ये सारे बने पड़े हैं। इन सब के पीछे का रीजन है gravitational force. आखिर ये gravitational force होता क्या है? तो gravitational force एक फोर्स है बिटवीन टू पार्टिकल्स के। किसी भी दो पार्टिकल के बीच लगने वाला एक फोर्स है। यूनिवर्स में हर ऑब्जेक्ट एक दूसरे पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता, लगाता है। न्यूटन की माने तो यूनिवर्स के जितने भी ऑब्जेक्ट है वो सभी ऑब्जेक्ट एक दूसरे पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाता है, अर्थात हर ऑब्जेक्ट को अपनी ओर खींचना चाहता, किधर? अपनी ओर। तो the force of attraction between any two object, any two object by virtue of their masses is called gravitational और gravitational force. कहा जाता है कि संसार के किन्हीं दो वस्तुओं के बीच, यूनिवर्स के किसी भी दो ऑब्जेक्ट के बीच ये लगने वाला आकर्षण बल उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है और जिसे हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। सूर्य के चारों ओर ग्रहों का घूमना और ग्रहों के चारों ओर उपग्रहों का घूमना ये नतीजा है गुरुत्वाकर्षण का। अगर हम सन से गुरुत्वाकर्षण को हटा दें या सन को उसके प्लेस से हटा दें तो सन गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा सारे प्लैनेट्स को जो बांध कर रखे हैं वो फ्री हो जाएंगे और वो एक स्ट्रेट लाइन पर मूविंग करने लगेंगे, वो एक स्ट्रेट लाइन पर मूविंग करने लगेंगे। ये जो इसका पाथ फिक्स है ये ग्रेविटेशनल ऑफ सन के कारण है। हम बताएं universal लॉ को नहीं, अभी gravitational force बताएं, इसके बाद हम बताएंगे आपको universal law of gravitational को। तो gravitational law में आपने बस यही समझा कि ऑब्जेक्ट, यूनिवर्स के एवरी टू ऑब्जेक्ट, संसार के हर दो ऑब्जेक्ट क्या करते हैं, एक दूसरे पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं। क्या लगाते हैं? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं, जिसे हम गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। लेकिन ये डिपेंड करता है उसके मास पर और उनके बीच के डिस्टेंस पर। दो ऑब्जेक्ट के मास और उनके बीच के डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, ये मास और डिस्टेंस पर डिपेंड करता है। तो ये सारे चीज़ universal law of gravitational कहलाते हैं। तो 1668 में, 1668 में Newton propose that every particle of matter in the universe attract every other particle with a force of attraction, known universal law of gravitational. Newton ने यह कहा कि यूनिवर्स का हर दो ऑब्जेक्ट, एवरी टू पार्टिकल्स, हर एक दूसरे को अपनी ओर खींचता है, जिस तरह आप किसी की ओर खींचे चले आते हैं, आते हैं, आप चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर चला जाता नहीं, यहाँ पर खींचा जाता है, अट्रैक्ट किया जाता है। आप उसे अट्रैक्ट कर रहे हैं, वो आपको अट्रैक्ट कर रहा है। यानी कि अगर हम दो ऑब्जेक्ट की बात करें, आप दोनों जो यहाँ पर बैठे हुए हैं या आपके पास जो पड़ा एक पेन है और एक पेंसिल्स है, ये दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे पर एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा रहा है। तो सर ये क्यों नहीं अट्रैक्ट करके एक दूसरे को चिपका ले रहा है? तो इनके बीच जो फोर्स लग रहा है वो डिपेंड करता है उनके मास पर और उनके बीच के डिस्टेंस पर।
Gravitational के लिए मास ज़्यादा चाहिए, जितना ज़्यादा मास उतना ज़्यादा ग्रेविटेशनल। चलिए इसे हम पूरे डिटेल में जानते हैं। सबसे पहली बात इसे समझते हैं और हमको लगता है कि आप ये समझ चुके होंगे कि gravitational force क्या। Gravitational force एक फोर्स है जिसमें हर दो object, every two object of the universe, every two object of the universe attract each other toward itself, every two object of the universe attract each other toward itself. यानी यूनिवर्स का हर दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अपनी ओर खींचने की कोशिश करता है और खींचता है, जिसे हम universal gravitational कहते हैं। क्या कहते हैं? Universal gravitational. Means every particle in the universe attract every other particles with a force, with a force which is, which is, which is, which is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Ji, this is known as universal law of gravitational. या मेरा कहने का मतलब ये है, यहाँ पर universal law of gravitational को हम बता रहे हैं। इसमें हम ये बता रहे हैं कि every particles of the universe, universe का हर पार्टिकल्स एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करता है। क्या करता है? आकर्षित करता है। और ये होता है दो पदार्थ के बीच लगने वाला आकर्षण बल जो होता है, ये होता है उन दोनों पदार्थों के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती, means product of mass of two object. Means यहाँ पर जो ये फोर्स लग रहा है, ये फोर्स है directly proportional to the product of their masses. Means दो ऑब्जेक्ट हैं, दोनों ऑब्जेक्ट के मास का प्रोडक्ट जो होता है वो जितना होगा उतना ही फोर्स उन दोनों ऑब्जेक्ट पर लगता है। और इसके साथ ही साथ distance square, distance square means समझ रहे हैं डिस्टेंस का स्क्वायर, तो ये जो डिस्टेंस है उनका स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, अर्थात उनके बीच दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो उनके बीच यानी the force is, सबसे पहला पॉइंट हम क्या बताएँ, the force is directly proportional to the product of masses. यहाँ पर जो फोर्स लगेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उसके मासेस के, and the force is inversely proportional to the square of the distance between the masses.
उन दोनों के बीच जितना डिस्टेंस होगा उनका स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, यानी स्क्वायर दो गुना वहाँ पर जो है फोर्स पर इफेक्ट डालता है। आप एक थोड़ा सा डिस्टेंस को बढ़ा दीजिए, आपका फोर्स जो है दो गुना घट जाता है, दो गुना घट जाता है, चौगुना घट जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर डिपेंड करता है क्योंकि ये स्क्वायर पर डिपेंडेंट है, यानी fourth one by fourth time जो है ये फोर्स जो है अप्लाई हो जाएगा। यानी इसे हम एक एक्सप्रेशन के थ्रू चलिए प्रूफ करते हैं। Let us consider two object of mass m1 and m2 separated by a distance r। मान लेते हैं कि दो ऑब्जेक्ट m1 और m2 है, ये दोनों एक दूसरे से r distance पर प्लेस है। कितना डिस्टेंस पर? R distance पर प्लेस है। अब इन दोनों के बीच एक फोर्स लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। इन दोनों के बीच एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है और वो फोर्स F लग रहा है। यानी कि if F is the force of attraction between the two object m1 and m2, then according to gravitational law क्या होगा? अकॉर्डिंग टू gravitational law यही होगा कि इनके बीच जो ये फोर्स लग रहा है ये फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा m1 into m2 के। Means the force is directly proportional to the product of masses. Force is directly proportional to the product of masses, यानी कि यहाँ पर जो फोर्स है और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा m1 into m2 के, m1 into m2 के। ये पहला पॉइंट है, इक्वेशन वन इसे मान लेते हैं। सेकेंड पॉइंट है क्या कि the force is inversely proportional to the square of the distance between the masses. ये दो ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर डिस्टेंस क्या इफेक्ट डालता है, ये जो फोर्स है ये स्क्वायर के, इसके बीच का जो डिस्टेंस है उनके स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, यानी F is inversely proportional to one by R square. ठीक है, F is inversely proportional to R square means F proportional one by R square. अब देखते हैं अब क्या करेंगे, on combining equation one and two, अब इक्वेशन वन एंड टू को कंबाइन करेंगे। पहला में देखिए F is directly proportional to M one M two and दूसरा में F is directly proportional to one by R square, means F is inversely proportional to R square. इसको कंबाइन कर देंगे तो हो जाएगा F is directly proportional to M one M two divided by R square. अब आपको पता ही होगा जब हम प्रोपोर्शनल को हटाते हैं तो उसके जगह कुछ कांस्टेंट लगता है, तो F is equal to G into M one M two divided by R square. F equal to G into M one M two divided by R square, where G is the universal gravitational constant. जहाँ G क्या है, universal gravitational कांस्टेंट। अगर आप यहाँ से G निकालना चाहते हैं तो G equal to F dot R square divided by M one M two. तो यहाँ पर G जो मेरा निकला यही कहलाता है universal gravitational कांस्टेंट, जिसे कैपिटल G से हम डिनोट करते हैं। अब अगर हम बात करें इसके यूनिट के, तो SI unit of G means SI unit of gravitational constant. तो यहाँ पर निकालने के लिए आपको लिखना पड़ेगा SI unit of force into SI unit of distance divided by SI unit of mass into mass. यानी कि SI unit of force हो जाएगा न्यूटन, डिस्टेंस का हो जाएगा मीटर, बट स्क्वायर है तो स्क्वायर लगाओ, divided by mass of first object का केजी, सेकंड ऑब्जेक्ट का केजी, मीन्स केजी स्क्वायर। यानी कि SI unit of G is equal to newton metre square पर KG square. This is the SI unit of gravitational. अब अगर हम बात करें इसके क्वांटिटी की, आगे अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो ग्रेविटेशनल के क्वांटिटी को लेकर बहुत ही मतभेद रहे हैं, क्योंकि फोर्स यहाँ पर एक वेक्टर क्वांटिटी है और यहाँ पर इनके बीच लगने वाला एक फोर्स है, लेकिन एक ऑब्जेक्ट दूसरे पर और दूसरा ऑब्जेक्ट पहले पर, यानी एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाता है। इसलिए न्यूटन अंकल ने यहाँ पर इसे यानी कि ग्रेविटेशनल को स्केलर क्वांटिटी के अंदर रखा है, यानी कि gravitational force is a scalar quantity. आगे अगर बात हम करें कि ग्रेविटेशनल के वैल्यू का, तो the value of G is six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। मीन्स कि जी का value six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर होता है और ये हर जगह कांस्टेंट होता है। ग्रेविटेशन का वैल्यू चेंज नहीं होता है, लेकिन बात करें ग्रेविटी का तो ग्रेविटी चेंज होता रहता है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी, वो भी बताएंगे अगले वीडियो में। तो कैपिटल जी का वैल्यू कांस्टेंट रहता है, आप मून पे हो, सन पे हो, अर्थ पे हो या फिर यूनिवर्स के किसी भी जगह पर हो, जी का वैल्यू किसी भी ऑब्जेक्ट पर जी का वैल्यू जो लगता है वो इक्वल लगता है six point six seven into ten to the power minus eleven.
इसके साथ ही साथ अगर दो ऑब्जेक्ट है जिनका मास एम वन यानी कि वन के जी, एम टू वन के जी और दोनों अगर एक दूसरे से वन मीटर के डिस्टेंस पर प्लेस्ड हैं तो उनके बीच जो लगने वाला फोर्स होगा एफ, वो इक्वल होगा ग्रेविटेशनल के, यानी एफ इक्वल टू जी। दो ऑब्जेक्ट अगर एक दूसरे से वन वन मीटर के प्लेस पर है, वन मीटर के प्लेस पर है, मास वन के जी है, तो एफ भी one, M one M two one, तो इस तरह बचा जी, तो जी इक्वल टू एफ, यानी एफ जो होगा वो जी के इक्वल होगा। तो ये था आज का वीडियो। अगली वीडियो हम जब लाएंगे तो बात करेंगे इसके आगे की। तब तक के लिए thank you and bye.